खूबसूरत लोग हमेशा आला अख़लाक़ के हामिल नहीं होते, लेकिन आला अख़लाक़ के लोग हमेशा खूबसूरत होते हैं। मंज़िल पाना तो बहुत दूर की बात है, गुरूर में रहोगे तो रास्ते भी नहीं देख पाओगे। दुनिया में कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो समझा देते हैं कि माँ बाप के सिवा कोई मुखलिस नहीं होता। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। माफ़ करना आसान होता है, लेकिन सब कुछ भूलना बहुत मुश्किल होता है। इबरत के लिए कब्रिस्तान से अच्छी जगह और कोई नहीं। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है दुनिया उसकी होती है, लेकिन फिर उसकी आखिरत नहीं होती। बाज़ औक़ात खामोशी इख्तियारी नहीं मजबूरी होती है, क्योंकि इंसान झूठ बोलना नहीं चाहता और सच बोल नहीं सकता। अगर आँख की बिनाई ख़त्म हो जाए तो इंसान रात और दिन में फ़र्क नहीं कर सकता। इसी तरह अगर इंसान दिल का अंधा हो जाए तो वह हक़ और बातिल में फ़र्क नहीं कर सकता। रिज़्क़ के हसूल और ज़रूरियात की तकमील में सुबह का वक्त मुंतख़ब करो, क्योंकि सुबह के वक्त बरकत और कामयाबी है। ज़्यादा गुफ्तगू की आदत या तो औरतों में होती है या कमज़ोर मर्दों में। वो इंसान कामयाब है जो खुशी और गम को ज़ाहिर न करे। जब कोई शख्स खुद अपनी तारीफ़ करे तो उसका वक़ार ख़त्म हो जाता है। बेहतरीन माल वो है जिसके ज़रिए इज़्ज़त हिफ़ाज़त की जाए। मुलाजिम से अपना राज़ कहना उसे मुलाजिम से मालिक बना लेना है। जो तुम सबसे कहते हो वो सिर्फ़ अल्लाह से कह कर देखो। मांग उस ज़ात से जो किसी की मोहताज नहीं। बुरा आदमी किसी के साथ नेक गुमान नहीं रखता, क्योंकि वो हर एक को अपने जैसा गुमान करता है। हम ज़िंदगी में ज़रूर कामयाब होंगे अगर आप उन नसीहतों पर अमल कर लें जो हम दूसरों को करते हैं। गुनाहगार की आजिज़ी इबादत गुज़ार के गुरूर से बेहतर है। अकल घर बैठकर बादाम खाने से नहीं आती, ये बाहर जाकर ठोकरें खाने से आती है। एक दूसरे से बुग़्ज़ ना रखो, क्योंकि ये हर खैर व बरकत के ज़वाल का बायस है। नमाज़ आदत बन जाए तो कामयाबी मुक़द्दर बन जाती है। सुलह के वक्त पुरानी बातें ना दोहराओ, वरना सुलह नहीं जंग होगी। गुनाह की कसरत गुनाह के डर और एहसास को ख़त्म कर देती है। नस्ली दोस्त कितना भी नाराज़ हो मगर दुश्मनों की सफ़ में खड़ा नहीं होता।